नाव बिस्कूस देनेक्स हेडिंग इस वर स्पेसिफिक रोटेशन इस स्टेंडर्डराइज्ट फिजिकल कॉंस्टेंट फार्ड आमाउंट डैटे कंपाउंड रोटेट प्लेन पोलाइज लाइट जो हम कंपाउंड ले रहे हैं वो कितना किसी चीज़ को रोटेट कर दे रहा है जैसे सुगर का हमको निकालना है तो सुगर का रोटेशन कितना होगा हम पॉलरी मिटर के थूर पता सकते हैं तो यहां भी वही कहा गया है कि स्पेसिफिक रोटेशन इस स्टेंडराइज फिजिकल कॉंस्टेंट है किसके लिए फॉर दे एमाउंट दैट दे कंपाउंड रोटेट प्लेन पोलाइज लाइट तो जो कंपाउंड हम यूज करने जा रहे हैं जो प्लेन पोलाइज लाइट को रोटेटक कर देता है वो उसका स्पेसिफिक रोटेशन होता है तो इस पेसिफिक रोटेशन इस दिनोटेट भाएद्डा सिंबॉल अल्फा and defined using a specific sample tube length उसको हम diameter में लेते हैं concentration हम जो लेते हैं उसको solution त्यार करते है that is in gram per milliliter temperature 25 degree पर होता और wavelength हम लेते हैं 589 nanometer to be very clear cut concept यहाँ पर याद रखना है wavelength जो हम ले रहे हैं 589 alpha क्या है observed rotation कितना है degree में length L is the length of the sample tube और C is the concentration of the आपका tube बज़े this is the three concept first, second and third तो decimeter दिया है कि 1 decimeter is equal to 10 centimeter होता है तो हम इसको दूसरे ढ़ंग से भी denote करना चाहें formula को to S is equal to theta upon L into C into 10 तो यह हम इसको दूसरे सूर्थ में भी शर्ते हैं तो यह हम इसको दूसरे सूर्थ में भी शर्ते हैं the molecular rotation is the product of specific rotation and molecular weight of the substance so this is the specific rotation जिसको हम mathematically धंग से इस formula के द्वारा हम represent करते हैं what is the specific rotation on the behalf of this is positive rotation we can easily explain the working function of of Laurent Hobbset polyrimeter and how we will use it to find a specific rotation of sugar solution sugar solution के specific rotation हम को देखना है तो हम easily हम इसको polarimeter के थूरू हम निकाल सकते हैं तो later on we will discuss the Laurent Hobbset polarimeter प्रिण प्रिण